तो आज हम बनाने वाले हैं matar ki kachori और ये मेरी पर्सनल फेवरेट है। आप लोग भी अपने घर में ज़रूर से ट्राई करना और मुझे कमेंट में ज़रूर बताना कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। और है ना, एक और बात, आपको अगर ये ना चटनी की रेसिपी चाहिए होगी ना तो ये ना मुझे वो भी आप कमेंट में बता सकते हैं, मैं ना उसकी भी रेसिपी आप लोग के साथ में शेयर कर दूँगी। और चलिए बिना देरी के अब शुरू करते हैं। So hey guys, welcome back to my channel the one and only Behen Ka Kitchen. तो फटाफट से अब शुरू करते हैं। तो इसके लिए है ना हम लोगों ने पहले मटर ले ली है। तो मटर इस सीज़न में तो है ना आपको आसानी से मिल जाएगी। तो इसको है ना हम अच्छे से है ना ब्लेंडर में डाल देते हैं और इसको अच्छी तरीके से ना पूरा पीस लेंगे। और इसको है ना आपको पूरा अच्छे से नहीं पीसना है, इसको थोड़ा सा दरदरा सा जो रहता है ना तो उसमें थोड़ी बहुत ऐसे मटर अगर छूट भी जाए ना तो वो चल जाएगा। तो ऐसे है ना हमने अच्छे से दरदरा सा है ना इसको पूरा पीस लिया है। अब इसके बाद में अब है ना मसाला तैयार करेंगे। तो इसके लिए हम लोगों ने खड़ी धनिया ले ली है। तो ये दो चम्मच करीब खड़ी धनिया डाल दिए। उसके बाद में फिर इसमें दो चम्मच करीब सौंफ डाल देंगे। फिर उसके बाद में एक चम्मच करीब इसमें जीरा डाल दिया है। इसको अच्छी तरीके से ना पूरा भूंज लेंगे और इसका देखो कलर चेंज हो जाए ना तब तक इसको अच्छे तरीके से भूंज लेना है। और फिर जब ये ठंडा हो जाए ना उसके बाद में इसको पीसना है। तो है ना इसको अच्छे से पहले हम ठंडा होने के लिए रख देते हैं। अब इसके बाद में एक कढ़ाई में एक बड़े चम्मच करीब तेल डाल देंगे। उसके बाद में फिर इसमें लहसुन की कुछ कलियाँ है ना अच्छे से चॉप करी वाली वो डाल देंगे। और उसके बाद में इसमें मिर्ची चॉप करी वाली वो भी डाल देंगे और इसको अच्छी तरीके से ना पूरा पकने देंगे। और जब ये अच्छे से पूरा पक जाए ना इसमें ना हम डाल देंगे हींग। और हींग हमने एक चुटकी जितनी ली है और इसको भी है ना फिर अच्छे से पूरा मिक्स कर लेते हैं। पूरा अच्छे से जब ये ना ऐसे ब्राउन सा हो जाए ना उसके बाद में फिर इसमें डाल देंगे हम मटर पीसी वाली और इसको अच्छी तरीके से ना पूरा पकने देंगे। और फिर जब ये अच्छे से पकने लगेगा ना इसका कलर भी है ना चेंज होता जाएगा। और अब मसाले डाल देते हैं। तो इसमें हमने डाल दिया लाल मिर्ची पाउडर डेढ़ चम्मच करीब और उसके बाद में फिर इसमें चाट मसाला डाल दिया आधा चम्मच, धनिया पाउडर एक चम्मच, फिर आमचूर पाउडर भी हम एक चम्मच करीब डाल सकते हैं। आपको थोड़ा सा और चटपटा चाहिए तो आप और भी डाल सकते हैं। फिर उसके बाद में हल्दी डाल दिया आधा चम्मच और फिर काला नमक भी आधा चम्मच करीब डाल दिया। इसको अच्छी तरीके से पूरा मिक्स कर देते हैं। और अब मेरे को लग रहा है कुछ मसाला कम लग रहा है तो इसमें अब डाल देंगे हम गरम मसाला, वो भी हम आधा चम्मच करीब इसमें डाल दिए। और फिर नॉर्मल जो नमक हम नॉर्मली यूज़ करते हैं वही वाला नमक इसमें डाल दिया है। फिर इसमें बेसन डाल देंगे दो चम्मच करीब और इसको अच्छी तरीके से ना पूरा हम मिक्स कर लेंगे। अच्छी तरीके से जब बेसन इसमें पूरा अच्छे से मिक्स हो जाए ना उसके बाद में इसमें है ना हम वो मसाला डालेंगे जो हमने है ना पूरा पीसा था वही, और उसके बाद में इसमें अच्छी तरीके से पूरा मिक्स कर लेंगे। और जब ये अच्छे से मिक्स हो जाए ना इसको हम ठंडा होने के लिए साइड में रख देंगे। तो अब हम है ना एक डो तैयार करेंगे। तो डो है ना हमें जैसे हम लोग समोसे के लिए तैयार करते हैं ना वैसे ही करना है। तो इसमें हमें ना मैदा ले लिया है दो कप करीब और बीच में जगह बना ली और इसमें हम डाल देंगे तेल। तो ये पाँच से छः चम्मच करीब इसमें है ना हमने तेल डाल दिया और उसके बाद में है ना नमक टेस्ट के हिसाब से थोड़ा सा डाल देंगे और फिर इसको अच्छी तरीके से ना पूरा मिक्स कर लेंगे। और जब तक ये अच्छे से है ना उसमें तेल अच्छे सब जगह है ना पूरा अच्छे से कोट नहीं हो जाता तब तक के लिए। और उसके बाद में फिर इसमें है ना हम डाल देंगे पानी और पानी है ना धीरे धीरे करके ही इसमें है ना डालते जाएंगे, ज़्यादा एकदम है ना गीला नहीं करना है हमें डो।
और एकदम है ना इसका हार्ड सा एकदम मीडियम सा है ना, हार्ड भी नहीं ज़्यादा, आपको एकदम मीडियम सा है ना डो तैयार करना है इसका, ज़्यादा एकदम है ना वो चिपका चिपका सा भी नहीं होना चाहिए। और एकदम अच्छा सा है ना इसका डो हमने तैयार कर लिया है पूरा। और ये देखो बढ़िया सा हमारा डो तैयार हो गया है। अब इसके बाद में इसको है ना हम देखो टेस्ट भी कर लेते हैं, हमारा जो डो है बिल्कुल एकदम रेडी है। अब हम है ना एक छोटी सी है ना लोई लेंगे और अब इसका है ना मैं आपको बनाने का तरीका बताती हूँ किस तरीके से बनेगा ये। तो है ना हमें है ना उसको अच्छे तरीके से है ना पूरा फैलाते जाना है, या तो आप इसको है ना बेलन से भी है ना थोड़ा सा छोटू सा अच्छे से इसको बेल सकते हैं, थोड़ी छोटी है ना रोटी जैसे, और या तो है ना इस तरीके से आप हाथ से है ना इसको शेप दे के अच्छा है ना जगह बना सकते हैं। और उसके बाद में इसमें है ना अच्छे से हम जो मसाला तैयार किए वो रख के और इसको बढ़िया से अच्छे से है ना पैक कर लेंगे। तो जैसे हम आलू का पराठा बनाते हैं ना उसमें जैसे हम बैटर डाल के उसको अच्छे से पूरा पैक कर लेते हैं, वैसे ही है ना इसको भी अच्छे से हमने हमने मसाला डाल के अच्छे से पैक कर लिया है और पूरा हाथों से अच्छे से है ना इसको प्रेस कर लिया है। और देखो अच्छी तरीके से है ना हमारी कचौड़ी बिल्कुल है ना ऐसे चिपक गई है। अब इसके बाद में है ना हमने इतनी सब है ना बना ली है। अब इसको हम है ना तेल में है ना तलेंगे। तो इसको एकदम मीडियम फ्लेम में है ना अच्छी तरीके से इसको है ना हमें तल लेना है। तो हमारा जो तेल है वो अभी उतने अच्छे से है ना गर्म नहीं हुआ है, एकदम है ना हल्का हल्का सा ये गर्म है इसमें, लेकिन हमने कचौड़ी डाल दी है। इसको है ना हमें बिल्कुल भी परेशान नहीं करना है, इसको है ना अपने आप अच्छे से है ना तलने देना है। और इसको है ना थोड़ा सा मैंने मीडियम हाई पे कर दिया था ताकि ये ना तेल हमारा अच्छे से है ना गर्म हो जाए और अच्छे तरीके से तल जाए ये। और है ना आपको इसमें है ना एक चीज़ का ध्यान देना है, जब ये अच्छे से है ना फ्लोट होने लगे ना उसके बाद में ही इसको पलटना। और एक और चीज़ का कि है ना जब ये अच्छे से है ना आप जब आपकी जो कचौड़ी है उसको आप जब बेलेंगे तो उसको है ना आपको एकदम अच्छे से उसकी जो स्किन है वो आपको मीडियम सी ही रखना है, ज़्यादा पतला नहीं करना है, नहीं तो वो इस तरीके से फट सकती है। तो है ना आपको थोड़ा सा है ना जो उसकी स्किन है वो उसको आपको मीडियम ही रखना है, ज़्यादा पतला नहीं करना है। और उसके बाद में जो आपकी कचौड़ी अच्छी तरीके से जो बन के तैयार होगी ना, और इसका जो कलर है वो तो देखो कितना बढ़िया सा आया, एकदम फूली फूली कचौड़ी हमारी बिल्कुल बन के तैयार है। और इसका तेल अच्छी तरीके से पूरा हमने हटा लिया, अब उसको प्लेट में निकाल लेते हैं और अब इसको हम बढ़िया से सर्व कर लेते हैं। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना और इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लेना। नेक्स्ट वीडियो में मिलती हूँ। राधे राधे।